मकडिया समान रूप से आकर्सक और भ्यानक होती है। उनका जटिल और आशरेजनक रूप से मजबूत जाले बुनना आपको भाय और जग्यासा दोनों से भर देता है। बहुत लोग मकडियों से डरते हैं जिसे अरोकोफोबिया कहा जाता है। सबी लोग जो इस फ्रोविया से ग्रसित है वे मकडियों से डरनने का कान बता सकते हैं। जिस तरह से वे क्रॉल करते हैं उनके बालो वाले सहीर या उनके विस्ट के कान वे लोग डरते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको प्रिथी पर मौझूद छे सबसे खतरनाक मकडियों के बारे में बताने जा रहा हूं। इसे आकरामक आम मकडी भी कहा जाता है। इसके काटने से जहर तो निकलता है मगर वा मनुस्यों के लिए जान लेवा नहीं होता। मगर दर्दनाक बहुत होता है। आम तोर पर इसके जहर का असर लगवग एक सब्ता तक रहता है। या मकडी छेल छाड़ करने के बाद ही आकरामक प्रतिक्रिया करती है। होबो इस्पाइडर की उत्पत्ती यूरोप में हुई मगर इसकी जनसंक्या उतर अमेरिका में ज्यादा है। नमबर फाइब कैमल स्पाइडर या क्रूर दिखने वाली मकडी जो 6 इंस तक बढ़ती है उतरी अफरीका के रिगिस्तान में पाई जाती है। और सुरज की चिल्चिलाती गर्मी मेरेत के नीचे छिप जाती है। या 10 मीर प्रति घंटा की रफ्तार से चल सकती है। या मकडी जहरीली नहीं होती मगर इनके पास बहुत सक्तिसाली जबडे होते हैं जो इनके सहीर की लंबाई का एक तिहाई होते है। इस मकडी की एक और खास बातिया है कि या मकडी अपने सिकार को जिन्द़ही खाना पसंद करती है। नमबर 4 माउस स्पाइडर इस मकडी में जहर तो होता है मगर उसका इस्तेमाल ये बहुत कम करती है। या अपने सिकार पर कभी जहर से हमला नहीं करती। यह मकड़ी बहुत कम आक्रामक होती है इस मकड़ी की विशेष्टा है कि इसके जबड़े बल्ब नुमा होते है इनका सिर लाल होता है यह ज़्यादातर अपने सिकार चूह को बनाती है जिसके कारणी इनका नाम माउस इस्पैडर रखा गया यह मकड़ी अफरीका के रगिस्तानों में पाई जाती है जो अपना ज़्यादातर समय रेट के नीचे बिताती है यह अपने सिकार को घात लगा कर मारता है एक परिक्षन से पता चला है कि इसका ज़र इतना सक्तिसाली होता है कि अगर किजी खरगोस को काट ले तो उसकी मौत पांच घंटे के अंदर ही हो जाएगे। इसके जहर के कान तवचा पर नेक्रोटिक घाव का निर्मान होता है जिससे किरक्ष्ट का थक्का नहीं बनता और लगातार क्व्ण निकलते रहता है जिसके कान खून की कमी हो जाने से सिकार मर जाता है नंबर टू ब्लैक्वीडो स्पाइडर यह मकली दुनिया भर में पाई जाती है इसकी सबसे ज्यादा आबादी ऑस्ट्रेलिया में है इसमें जो जहर पाया जाता है वह बहुत दर्दनाक होता है जिसे की पीडित को जलन और पेट में एठन होती है इसका जहर बहुत जोखिम भरा होता है क्योंकि यह जिसका मतलब है कि यह जहर घातक तो है मगर दूसरे किसी जहरीले जीव के काटने के बाद उसे यह खत्म कर देता है इसके जबड़े इतने सक्तिसाली होते है कि यह चमले के जूते होने के बाद भी उसमें छेट करके काट सकता है इससे दूर रहने में ही भलाई है क्योंकि कि इसका जहर बहुत सक्तिसाली होता है जिसके कान मिन्टों में मौत हो सकती है या दुनिया का सबसे जहरीला मखड़ी अगर पसंद आया होगा और अगर पसंद आया तो इसे अपना वहमूले लाइक जोड़ दे अगर आपको ऐसे और वीडियो देखने हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस करके और जोड़ सेलेट करें यार मिलते हैं निए वीडियो में तब तक के लिए जैधर दिमा